पर काम कर रहे हैं। देश में ऊर्जा की संभावनाओं के परिवर्तन पर सीबीजी प्रमुख और चेयरमैन डॉक्टर पीयूष द्विवेदी से सहारा समय ने खास बातचीत की है। देखिए ये स्पेशल रिपोर्ट।
ऐसा ऐसी जगह है कि ये सऊदी अरब
प्रमुख डॉक्टर पीयूष द्विवेदी जी हमारे साथ हैं, जो कि नेक्सन एनर्जिया के चेयरमैन भी हैं, जिन्होंने बढ़ते प्रयासों के साथ काम किया है, भारत की योजनाओं पे काम किया है। उनसे बातचीत करते हैं कि क्या कुछ आगे की उनकी तैयारियाँ हैं और सीबीजी और ईवी को लेकर आगे के उनके क्या कुछ प्लान है, तो सीधे उन्हीं से बात करते हैं। एक नया मुकाम बनाया उन्होंने। सबसे पहले तो सहारा समय में आपका बहुत बहुत स्वागत है सर। पीयूष जी, आपने सीबीजी में क्या देखा, सीबीजी में ही भूमिका क्यों अपना देखा, और अभी आने वाले समय में और क्षेत्र में सीबीजी और ईवी को लेकर अगर बात करें तो आपके क्षेत्र में और क्या कुछ प्लान है?
तेल हमें आयात करना पड़ रहा है, जो कि हम कई बिलियन डॉलर तेल के आयात में खर्च करते हैं। अगर ये तेल, भारत एक ऐसा ऐसी जगह है कि ये सऊदी अरबिया है कचड़े का, इससे हम उतना तेल बना सकते हैं कि पूरे भारत देश को अपने पैरों पर खड़ा कर लें। तो कचड़े से कैसे, किसानों के अपशिष्ट से कैसे हम लोग गैस को बनाएंगे? सीबीजी होती है कंप्रेस बायोगैस। ये ऐसा ईंधन है कि जो इसकी ही ज़रूरत, ये भविष्य में यही चलेगा। ये वाला तेल जब ख़त्म हो जाएगा तो हम अपने आप इसी इसी ईंधन को चलाएंगे और इसी से ही सिस्टम पूरा चलेगा। तो जितने हम लोग जितना बिलियन डॉलर अगर खर्च कर रहे हैं अब आयात करने में, सारा बिलियन सारा डॉलर हमारा अपने कंट्री में रहेगा और पैसा बचेगा और लोगों को ग्रीन एनर्जी मिलेगी, जिससे पोल्यूशन कम होगा और कार्बन जो उत्पन्न हो रहा है वो बहुत, उसमें काफ़ी कमी आएगी।
बिल्कुल, एक सवाल आपसे ये भी है कि भारत को दुनिया के देशों में निभरता हुआ कहाँ पर और नए प्रयासों में आप किस तरह से देखते हैं?
देखिए, ऐसा है, आत्मनिर्भर भारत मोदी जी ने एक मुहिम चलाई है, जिसमें क्या है कि लोगों को उस उसी मुहिम को हम आगे बढ़ा रहे हैं। इसमें सबसे पहले क्या हो रहा है कि एक तो हम अपने यहाँ रोज़गार कितना बढ़ा सकते हैं, उस पर मेनली हमारा फोकस है, और पॉल्यूशन से कितना हम बचा सकते हैं, किसानों के अपशिष्ट को हम कितना यूज कर सकते हैं, किसी तरह जो जितना आपको पराली की समस्या है या आपको तमाम चीज़ों में समस्याएं जो आ रही हैं, वो हम समस्याओं को दूर कैसे कर सकते हैं, इसके लिए हम पूरा काम कर रहे हैं। और पूरी व्यवस्था से सीबीजी के हम लोग हज़ारों प्लांट पूरे देश में ला रहे हैं और उनको गैस जो उत्पन्न होगी वो पंप से उत्पन्न होगी और गैस पंप के द्वारा बिकेगी, उसको पूरा हम लोग पूरा एंड टू एंड प्रोसेस दे रहे हैं।
ईवी पर अभी तक कितना काम हुआ है और पेट्रोल में क्या लग रहा है आपको, कितनी बचत हुई है?
देखिए, ऐसा है कि ईवी अभी देखिए मार्केट में पहुंची नहीं है, छः परसेंट लोगों ने ईवी यूज की है, उससे करीब 12 लाख करोड़ का, बारह, बारह लाख करोड़ का बारह लाख लीटर पेट्रोल बचा है और ये अगर इसको हम लोग 50 परसेंट पर या 40 परसेंट पहुँच जाएंगे तो कई लाखों करोड़ का पेट्रोल हम बचाएंगे साल में, जिससे कि देश के की आर्थिक मदद होगी और लोग इस पर काम करेंगे और लोग लोगों का मतलब विदेशी मुद्रा बचेगी। मेनली ये काम है।
पीयूष जी, सीबीजी और ईवी के अलावा ऐसे कौन से क्षेत्र हैं और ऐसे कौन से प्रोजेक्ट हैं जिन पर आप काम कर रहे हैं?
देखिए, ऐसा है कि पूरे वर्ल्ड का फोकस अभी हाइड्रोजन गैस पर है। इस हाइड्रोजन गैस को हम लोग पूरी तरीके से लॉन्च करने के लिए तैयार हैं। हमारी टेक, टेक्नोलॉजी, पूरी टेक्निकल टीम इस पर पूरा शोध कर रही है और इसको हम पूरा बना रहे हैं, जिससे कि आपको कहीं पर भी हाइड्रोजन को हम एक आत्मनिर्भर भारत में शामिल करेंगे। और ऐसे प्रोजेक्ट हम लाने जा रहे हैं कि जो कि छोटी कम कॉस्ट, बड़े इंडस्ट्री मतलब ऐसा है 500 करोड़ का इन्वेस्टमेंट करने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। इसको हम 25-30 करोड़ के अंदर 400 किलो 400 टन का प्रोजेक्ट लाएंगे। ऐसी कुछ हम लोगों ने योजना बनाई है और इसको हाइड्रोजन को हम लोग नेक्स्ट दो तीन महीने में लॉन्च कर देंगे और इसके प्लांट हम जगह जगह लगाएंगे, हर इंडस्ट्री में लगाएंगे, जिससे कि ईंधन भी बनेगा और बाकी स्टील में और तमाम जगह हाइड्रोजन यूज होती है, तो उससे देश को इम्पोर्ट पर कम निर्भर रहना पड़ेगा, हमारे यहाँ सिस्टम पूरा बन जाएगा।
बिल्कुल, अगर चैलेंजेस की बात करें तो भारत में एनर्जी के सेक्टर में कौन-कौन से चैलेंजेस आप देख रहे हैं जिन पर लगता है कि काम करने की जरूरत है?
देखिए, जो नए एंटरप्रेन्योर हैं जिनको startup India, government of India ने बनाया, इसमें काफ़ी अच्छे स्टार्टअप आए हैं, नए युवा लोग आ रहे हैं जिन जो नए नए आइडिया आइडिया ले आ रहे हैं, जिनको इम्प्लीमेंट हो रहे हैं। अगर इनको गवर्नमेंट पूरी तरीके से जो स्कीमें हैं उन उन तक पहुंचाई जाएं तो ये चैलेंज ख़त्म हो जाएगा। कोई चैलेंज नहीं है, चैलेंज को एक्चुअली लोगों को पता नहीं है। वो चैलेंज हम लोग उसको लोगों को बताने की कोशिश कर रहे हैं कि जिससे कि लोग अपने आप आएँ और उनको सारी चीज़ गवर्नमेंट ने सब व्यवस्था दे रखी है, लेकिन ना जानकारी की वजह से बहुत सी चीज़ें इम्प्लीमेंट नहीं हो पाती हैं। मेन चैलेंज यही है कि लोगों को फाइनेंस नहीं मिल रहा है, लेकिन गवर्नमेंट ने पाँच करोड़ तक का लोन कोलेटरल फ्री दे रखा है, बट क्या है कि लोगों को जानकारी नहीं है, इसलिए उनको इस सिस्टम में बैंक वाले या मैनेजर घुमा रहे हैं। तो गवर्नमेंट का प्रोसेस है ये, हम लोग उस चीज़ को बता रहे हैं, बाकी आपके माध्यम से ही आप लोगों तक ये पहुंचाओ कि चीज़ें इजी हैं और उनमें कोई चैलेंज ऐसा नहीं है। ये सरकार ने काफ़ी अच्छा काम किया हुआ है।
केंद्र में जिस तरह से मोदी की सरकार है, केंद्र की योजनाओं को किस तरह से देख रहे हैं, राज्य में जिस तरह से काम हो रहा है आप उसे किस तरह से देख रहे हैं?
देखिए, हमारी सोच ये है कि अभी मैं बहुत जल बहुत जल्दी यहाँ पिछले हफ्ते लखनऊ में था और स्टेट के जो ये डिवीज़न देख रहे हैं यूपी नेडा, उन अफसर से मिला।
हाँ।
उन्होंने मुझे, मेरे मन में बहुत से सवाल थे कि ये स्कीम नहीं है गवर्नमेंट की, ये स्कीम नहीं है। हमने जो सवाल दिए तो सारी स्कीमें गवर्नमेंट के पास हैं, एक्चुअली हमको जानकारी नहीं थी। उन्होंने कहा कि साहब आप आइए, हमको ये आप व्यवस्था दीजिए, एक हफ्ते में काम करके दे रहे हैं और बहुत ही अच्छा प्रोसेस बना रखा है मोदी सरकार ने, योगी सरकार ने। लोगों को आगे लाने के लिए पूरी उनकी व्यवस्था है कि लोग आगे बढ़ें, नई इंडस्ट्री आए, उस पर पूरा फोकस है गवर्नमेंट का।
तो ये थे हमारे साथ में पीयूष जी, आपका बहुत बहुत शुक्रिया सारा समय से बात करने के लिए। तो पीयूष जी ने बढ़ते संवरते भारत के लिए एक मिसाल के तौर पर एक पेश हुए हैं, उन्होंने बहुत काम किया है सीबीजी के क्षेत्र में। और इसी के साथ मुझे दीजिए इजाजत, कैमरा पर्सन बैकुंठ के साथ मैं रूपांशी मिश्रा, नोएडा। और फिलहाल बुलेटिन में अभी बस इतना ही। उत्तर प्रदेश उत्तराखंड की खबरों में आप बने रहिए और मुझे दीजिए इजाजत।